तो डायनासोर्स के इस अर्थ पर से एक्सटिंक्ट होने के बाद अगर किसी स्पीशीज ने जंगल पर राज किया है तो वो कैट फैमिली ही है। फिर चाहे आप बात करें अफ्रीका के शेरों की, एशिया के टाइगर्स की या फिर साउथ अमेरिका के जगुआर्स की, हर जगह पर सिर्फ big cats का ही दबदबा है और किसी और प्रेडेटर में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो कैट फैमिली के इस राज को चैलेंज कर सके। बट कैट फैमिली में भी हमें बहुत से डिफरेंट big cats देखने को मिलती हैं। इनमें कुछ जाने जाते हैं अपनी स्पीड की वजह से, कुछ जाने जाते हैं अपनी हंटिंग स्किल्स की वजह से, तो कुछ अपनी डिफरेंट एबिलिटीज़ की वजह से जाने जाते हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं की डिफरेंट एबिलिटीज़ को सामने रखते हुए इन्हें रैंक करेंगे, जहां हम इनकी स्ट्रेंथ, रनिंग स्पीड और हंटिंग स्किल्स को कंपेयर करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि इनमें सबसे ज़्यादा पावरफुल बिग कैट कौन सा है। तो सीधा ही चलते हैं रैंकिंग की तरफ। Number ten, clouded leopard. तो ज़्यादातर लोग क्लाउडेड leopard को ही एक leopard समझ लेते हैं क्योंकि उनकी बॉडी पे प्रेजेंट पैटर्न काफ़ी हद तक leopard जैसे ही होते हैं। But clouded leopard wild cat की एक डिफरेंट टाइप है। क्लाउडेड leopard साइज में बहुत छोटे होते हैं, बट ये बहुत ही फास्ट शिकारी होते हैं। ये ज़्यादातर बंदर और हिरन वगैरह को ही अपना शिकार बनाते हैं और इसलिए इनकी हंटिंग स्पीड इसमें इन्हें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। क्लाउडेड leopard ज़्यादातर नेपाल, चाइना, भूटान और इंडिया में पाई जाती हैं। क्लाउडेड leopard की लंबाई करीब तीन पॉइंट चार फीट के करीब होती है और इनका वजन करीब पच्चीस किलोग्राम होता है। अपने छोटे साइज की वजह से ही क्लाउडेड leopard इस लिस्ट में नंबर टेन पर हैं। Number nine, lynx. तो लिंक्स नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और एशिया के बर्फीले और पहाड़ी जंगलों में पाई जाती हैं। ये अपनी छोटी पूंछ और लंबे कानों की वजह से पहचानी जाती हैं। लिंक्स दिखने में जितनी ज़्यादा खौफनाक होती हैं, वो उससे भी ज़्यादा डेंजरस शिकारी होती हैं और यही रीज़न है कि लिंक्स के खतरनाक पंजों से आज तक कोई भी शिकार जिंदा बचकर नहीं निकल सका। वैसे तो ये साइज में छोटी होती हैं, मगर फिर भी वो एक हिरन तक को भी अपना शिकार बना लेती हैं और ये करीब दो मीटर तक ऊंची छलांग भी लगा सकती हैं। और इनके साइज के कंपेरिजन में इनकी ये एबिलिटी सच में लाजवाब है। इनकी फाइटिंग एबिलिटी भी बहुत ज़्यादा होती है और इसी वजह से साइज में छोटी होने के बाद भी वो किसी से भी टकरा सकती हैं और इसलिए वो इस लिस्ट में नंबर नाइन पर हैं। नंबर एट, चीता। तो चीता को भला कौन नहीं जानता। चीता भी leopard और lion की तरह ही कैट फैमिली का ही मेंबर है और ये भी उन्हीं की तरह ही एक डेंजरस शिकारी है। मगर चीता में एक कमी है और वो ये कि वो बाकी कैट मेंबर्स की तरह दहाड़ नहीं सकता, बट ये जाना जाता है अपनी स्पीड की वजह से। इस अर्थ पर मौजूद सभी एनिमल्स में चीता की रनिंग स्पीड सबसे ज़्यादा फास्ट होती है। हिरन और सुअर जैसे जानवरों को जहां दूसरे शिकारियों के सामने अपनी स्पीड का एडवांटेज मिलता है, वहीं चीता के सामने उनकी स्किल किसी काम नहीं आती। चीता की टॉप स्पीड होती है एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। एक चीता करीब अपनी पूंछ के साथ सिक्स टू सेवन फीट तक लंबा होता है और इनका वजन करीब पचपन टू सत्तावन किलोग्राम के दरमियान होता है। तो जहां चीता स्पीड में सभी एनिमल्स में सबसे आगे है, वहीं वो स्ट्रेंथ में बहुत से बिग कैट से बहुत पीछे है और इसलिए वो इस लिस्ट में नंबर एट पर है।
Number seven, snow leopard. Snow leopard को उनकी हंटिंग टेक्निक की वजह से माउंटेन गोस्ट कहा जाता है और तो और इन्हें इस प्लेनेट की सबसे मिस्टीरियस स्पीशीज माना जाता है क्योंकि स्नो leopard का बहुत ही कम डाटा अवेलेबल है। स्नो leopard इतने कमाल के होते हैं कि वो तकरीबन दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर भी आसानी से जिंदा रह सकते हैं। इन्हें शिकारी जानवरों में बहुत ही ज़्यादा एक्टिव और स्ट्रॉन्ग प्रेडेटर माना जाता है। ये ज़्यादातर जंगली बकरियों का ही शिकार करते हैं क्योंकि स्नो leopard माउंटेन्स पर काफ़ी दूर तक छलांग लगा सकते हैं, इसलिए इन्हें एनिमल्स की दुनिया में ग्रेट एथलीट माना जाता है। और इन्हीं सब रीजंस की वजह से स्नो leopard इस लिस्ट में नंबर सेवन पर है। नंबर सिक्स, कैरोकैल। तो कैरोकैल एक ऐसी वाइल्ड कैट है जो कि बहुत सी डिफरेंट कंट्रीज में पाई जाती है। कैरोकैल भी साइज में बड़ी नहीं होती और इसलिए इनके शिकार भी साइज में छोटे ही होते हैं। ये ज़्यादातर चूहों, खरगोशों और परिंदों का ही शिकार करती हैं। कैरोकैल दिखने में बहुत ही ज़्यादा मासूम होती हैं, मगर असल में ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस और बेरहम शिकारी होती हैं। Number five, puma. Cougar, mountain lion, panther, ये सभी नाम एक ही बिग कैट प्यूमा के ही हैं। इंग्लिश में प्यूमा के कोई चालीस के करीब नाम हैं, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। प्यूमा ताकत, चालाकी और शानदार हंटिंग स्किल्स का मिला जुला मिक्सचर होते हैं, जो कि इन्हें एनिमल किंगडम के सबसे खतरनाक शिकारियों में से एक बनाता है। और यही वजह है कि प्यूमा जब भी किसी जानवर पर अटैक करते हैं तो हर हाल में उसे अपना शिकार बनाकर ही रहते हैं। प्यूमा की एवरेज स्पीड करीब चौंसठ से अस्सी किलोमीटर पर आवर होती है। इनका जबड़ा किसी भी और बिग कैट के जबड़े से ज़्यादा मजबूत होता है। एनिमल किंगडम में प्यूमा का एक अलग ही दबदबा है और अपने इलाके में किसी से भी नहीं डरते। ये बड़े से बड़े जानवरों से लेकर छोटे से छोटे जानवरों का भी शिकार कर लेते हैं और इन्हीं सब रीजंस की वजह से प्यूमा इस लिस्ट में नंबर फाइव पर हैं। Number four, leopard. तो अफ्रीका के जंगलों में काफ़ी जानवर पाए जाते हैं, लेकिन इनमें से कुछ ही खतरनाक और खौफनाक हैं। leopard बाकी सभी बिग कैट्स में सबसे ज़्यादा यूनिक होते हैं और इसका रीज़न है leopard का हंटिंग मशीन होना। शिकार करने में जो चीज़ leopard को सबसे स्पेशल बनाती है वो है इनकी हंटिंग स्पीड। leopard का बॉडी स्ट्रक्चर, उनका कलर भी उन्हें छुपने में बहुत मदद करता है, इसलिए वो घात लगाने में भी एक्सपर्ट होते हैं। leopard ऐसे एक्सपर्ट हंटर होते हैं जो कि चलते हुए थोड़ी सी भी आवाज़ पैदा नहीं करते, इसलिए इनके शिकार को पता भी नहीं चलता कि इनके आसपास कोई leopard भी मौजूद है। सभी बिग कैट्स का फेवरेट फूड कोई एक ही जानवर होता है, जैसे चीता ज़्यादातर सिर्फ हिरन का ही शिकार करते हैं, बट leopard के केस में ऐसा नहीं है। इनके सामने जो भी जानवर आता है, फिर चाहे वो मंकी हो, बर्ड हो या फिर राइनो हो, leopard सब कुछ ही खा लेते हैं। और इन्हीं सब अमेजिंग टेक्निक्स की वजह से leopard इस लिस्ट में नंबर फोर पर हैं। Number three, jaguar. South America में फैले दुनिया का दिल कहने वाले अमेज़न जंगल की अहमियत भला कौन नहीं जानता, मगर ये जंगल इंसानों से कहीं ज़्यादा जानवरों के लिए इंपॉर्टेंट है। और इन्हीं जानवरों में आता है फूड चेन में सबसे आखिरी मकाम रखने वाला सबसे खौफनाक जानवर jaguar. Jaguar की तरह शिकारी जानवर पूरे अमेज़न जंगल में दूसरा कोई नहीं है। इसकी आहट से ही पूरा जंगल डर से कांपने लगता है। यूं तो अमेज़न के जंगलों में बहुत बड़े एनाकोंडा, क्रोकोडाइल और प्यूमा जैसे कई खतरनाक जानवर बसते हैं, मगर jaguar का इन सब में एक अलग ही रुतबा है। jaguar की अपने शिकार पर अचानक हमला करने की एबिलिटी सच में लाजवाब है। jaguar की सबसे बड़ी एबिलिटी है उनका बाइट फोर्स, जो कि कैट फैमिली में सबसे ज़्यादा है, जो कि होता है fifteen hundred P S I.
jaguar का रुतबा, उसकी काबिलियत और उसका खौफ, ये सभी jaguar को बहुत ही खतरनाक और एक पावरफुल बिग कैट बनाते हैं और इसलिए jaguar इस लिस्ट में नंबर थ्री पर हैं। Number two, African lions. तो अफ्रीकन लायंस को दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी कैट स्पीशीज के तौर पर जाना जाता है और lion को ही जंगल का बादशाह कहा जाता है। मैंने अब तक जितने भी वाइल्ड कैट्स का नाम लिया है, कोई भी lion को टक्कर तो क्या उनका सामना भी नहीं कर सकता, फिर चाहे वो leopard हो या फिर jaguar हो। lion की लेंथ करीब फाइव टू सेवन फीट तक होती है और इनका वजन करीब दो सौ पंद्रह किलोग्राम तक होता है। लायंस अपने प्राइड यानी अपने झुंड के साथ ही रहते हैं। इनके पंजे और इनके दांत बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं और अगर कोई जानवर इनके चंगुल में फंस जाए तो उसका जिंदा बचना नामुमकिन होता है और इसीलिए ही तो लायंस को जंगल का बादशाह कहा जाता है। लायंस बहुत ही दमदार और बहुत ही खतरनाक होते हैं और इसलिए वो पूरी कैट फैमिली में दूसरे सबसे खतरनाक स्पीशीज हैं। Number one, Siberian tiger. तो बेशक lion को जंगल का बादशाह कहा जाता हो, मगर साइबेरियन टाइगर lion के कंपेयर में काफी बड़े एरिया पर राज करते हैं। एक साइबेरियन टाइगर का इलाका करीब आठ सौ किलोमीटर तक भी हो सकता है। साइबेरियन टाइगर को एमोर टाइगर भी कहा जाता है। ये टाइगर दुनिया की सबसे बड़ी वाइल्ड कैट्स होते हैं, जिसका मतलब ये बाकी सभी बिग कैट्स में साइज में सबसे बड़े होते हैं। साइबेरियन टाइगर को कैट फैमिली का सरदार कहा जा सकता है। ये ईस्टर्न रशिया के ऐसे इलाकों में पाए जाते हैं जहां बहुत ही ज्यादा ठंड होती है और इसलिए बाकी सभी बिग कैट्स के कंपैरिजन में इनका सर्वाइवल हैबिटेट्स और टेक्निक्स कितनी ज़्यादा चैलेंजिंग होंगी, इनका आइडिया आप लगा लो, क्योंकि ऐसी जगहों पर शिकार बहुत ही मुश्किल से मिलता है और एक एनिमल के लिए सर्वाइव करना यहाँ बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। साइबेरियन टाइगर एक दमदार जानवर है और इसलिए वो इस लिस्ट में नंबर वन पोजीशन पर है। बाकी आप भी कमेंट सेक्शन में अपनी एक लिस्ट बनाओ top ten most powerful wild cats की।